इस वीडियो के माध्यम से मैं कुछ बताना चाहती हूँ। पूरे भारतवर्ष में सनातन धर्म में छठ पर्व छठ पर्व छठ पर्व क्या है? मोटा मोटी सब लोग यही जानते हैं कि सूरज की उपासना है। छठ पर्व सूरज की उपासना के साथ साथ और भी बहुत सी चीज़ें इनसे जुड़ी है। मैं बताने जा रही हूँ। छठ लोक पर्व या प्रकृति पर्व भी भर ही नहीं है, यह सृष्टि का महापर्व है। इनमें लोग परिवार के साथ खेती, किसानी, फल फूल, नदी जलाशय, सुग्गा चिरई, पास पड़ोस सब शामिल हैं। परिवार की महत्ता के साथ साथ सामूहिकता का संदेश देता है यह महापर्व छठ। छठ महापर्व इतिहास ऋग्वेद में सबसे पुराने वेद में है। ऋग्वेद सबसे पुराने वेद में है। सूर्य उपासना का वर्णन त्रेता युग में बिहार में मुंगेर में महर्षि मुगदल मुदगल के आश्रम में पहली बार हुआ था यह पर्व, छठ पर्व। और द्वापर युग में धौम्य ऋषि के कहने पर अज्ञात वन में अज्ञातवास के पास समय द्रौपदी ने किया था यह व्रत। और भविष्य पुराण में बयालीसवें अध्याय में कृष्ण पुत्र सांब के मगध में सूर्य को अर्घ देकर कुष्ठ रोग से मुक्ति का वर्णन है। आइए कुछ और जानें छठ के बारे में। पुरातत्ववेत्ताओं के अनुसार सूर्योपासना का प्रारंभ नव परायण काल में हो गया था। पौराणिक स्रोत में सूर्य उपासना का प्राचीनतम साक्ष्य ऋग्वेद में प्राप्त होता है। छठ व्रत का प्रारंभ बिहार में ही हुआ था। यहाँ के मुंगेर में मुंगेर में त्रेता युग में महर्षि मुगदल के आश्रम में इस पर्व की शुरुआत मानी जाती है। आज भी हमारे प्राकृतिक वैद्य सूर्य देव ही हैं। प्राकृतिक वैद्य सूर्य देव ही हैं। शरद की प्रकृति के सब के सब रूपों में सबसे अधिक प्रभावित करने वाले रूप के दर्शन का वर्णन करना हो तो यह दर्शन महापर्व छठ का है। प्रकृति के प्रत्येक कण में सनातन ईश्वर देखना भारतीय संस्कृति है। हमारी संस्कृति में हमने कभी मनुष्य प्राण को अन्य प्राणों से श्रेष्ठ मानने की भूल कभी नहीं की।
सामूहिक कृतज्ञता होती है प्रकट इस पर्व में, आपको पता है। नदियों से मिले जल और सूरज से मिली किरणों ने हमेशा से मानवता को पाला है। भगवान भास्कर की पूजा, वो उनकी किरणों से हमें निरोग जीवन मिलता है। यही हमारे वैद्य भी है, यही हमारे वैद्य भी हैं। सफ़ेद दाग या सिरोसिस में सूरज की अल्ट्रावायलेट किरणों से होता है इलाज। है ना बहुत ही महत्वपूर्ण। छठ का उपवास शारीरिक शुद्धता के लिए ज़रूरी है। सूरज को शाम वो सुबह का अर्घ दिया जाता है। सूरज की अल्ट्रा वायलेट किरणों को सफ़ेद दाग या सोराइसिस बीमारी में इलाज के रूप में ग्रहण किया जाता है। भारत में विटामिन डी की कमी पाई जाती है। इस पर में नदी में स्नान के बाद पूरे शरीर पर सूरज की रोशनी पड़ने से शरीर में विटामिन डी बनता है। विटामिन डी भोजन से कैल भोजन से कैल्शियम लेने में मदद करता है। है ना बहुत ही महत्वपूर्ण फेस्टिवल। मैं भी इस पर्व को बहुत ही निष्ठा के साथ करती हूँ। मैं 2005 से ये पर्व कर रही हूँ। एटीन इयर्स मेरा कंप्लीट हो गया। मुझे तो बहुत ही आस्था है। आज से सूर्य षष्ठी सूर्य का पारण है। मैं सोची कुछ शब्द आप लोगों को भी बताऊँ इस वीडियो के माध्यम से। Thank you for watching my video.